Students, class seven subject science chapter first nutrition in plants का एक्सरसाइज का हम जो भी इन बिटवीन क्वेश्चन है, जो भी एक्सरसाइज क्वेश्चन उनका हम रिवीजन करेंगे, ताकि आपके होने वाले अपकमिंग जो भी एग्जाम होगा, टेस्ट होगा, जो भी ऑफलाइन या ऑनलाइन मोड में, उसके लिए आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो जितने भी हमने क्वेश्चन आंसर्स वगैरह करे हैं उन सबका रिविजन वीडियोज है ये, ठीक है, सब धीरे धीरे आएंगे, पूरा कवर अप करेंगे हम। तो आपको इसके लिए व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर आपको पीडीएफ भी सेंड किया गया है, हर सब्जेक्ट्स का किया गया है, जिसके अंदर आपके कंप्लीट सॉल्यूशंस है क्वेश्चन आंसर्स का। तो आप उसको बैठ के पढ़िए। ऐसा नहीं है कि मेरे को ज़्यादा करवा दिया कम करवा दिया, ऐसे नहीं, आप उसको सब पढ़ना है आपको। फिर आपको सिलेबस प्रोवाइड कर दिया जाएगा जल्दी ही, जिससे आप उसके लिए प्रिपेयर रह सकें। लेकिन आपके ज़्यादा पढ़ा होगा तो आपको ही बेनिफिट होगा। तो जितना पढ़ा हुआ उन सबके लिए है, पूरा करिए। और जिन्होंने काम कंप्लीट नहीं करा वहाँ से भी वो अपना काम कंप्लीट कर सकते हैं अच्छे से देख के। और कुछ भी क्वेरी हो तो सब्जेक्ट रिलेटेड टीचर से आप पूछ सकते हैं, ऐप में भी पूछ सकते हैं, ग्रुप में भी पूछ सकते हैं, कुछ भी क्वेरी आप पूछ सकते हैं। पर्सनल मैसेज के थ्रू भी, जो भी है ऑफिस एडमिन से भी बात कर सकते हैं, जो भी आपको क्वेरी हो, कुछ भी हो। क्लियर? तो आज हम रिवीजन करते हैं nutrition in plant chapter first का। इसका जो भी फर्स्ट फॉर्मेट है चेक योर नॉलेज फर्स्ट है क्वेश्चन आंसर्स का, उसमें देखते हैं नेम द फॉलोइंग आपको लिखने हैं। क्या है? तो फर्स्ट है the process of obtaining and utilising food by organism. ऐसा प्रोसेस जिसमें फूड को ऑब्टेन किया जाता है और यूटिलाइज किया जाता है ऑर्गेनिजम्स के द्वारा, उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? उस प्रोसेस को हम कहते हैं न्यूट्रिशन कहते हैं। क्या कहते हैं? The process of obtaining and utilising food by organisms is called nutrition. Second पे चलते हैं, the mode of nutrition in which organisms synthesise their own food. ऐसा मोड ऑफ न्यूट्रिशन जिसके अंदर ऑर्गेनिज्म खुद सिंथेसाइज करते हैं फूड को, मतलब अपना खाना खुद बनाते हैं, स्वयं बनाते हैं, उस प्रोसेस को हम, उस न्यूट्रिशन को हम क्या कहते हैं? ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। क्या बोलते हैं? Autotrophic nutrition. प्लांट्स अपना फूड खुद बनाते हैं फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के थ्रू, तो ये आपका जो भी न्यूट्रिशन का मोड है कैसा होगा? Autotrophic. Clear? Third, mode of nutrition in which organisms depend on other. ऐसा मोड ऑफ न्यूट्रिशन जिसके अंदर ऑर्गेनिज्म डिपेंड करता है अदर पर, उस प्रोसेस को हम, उस मोड न्यूट्रिशन को हम कहते हैं हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। क्या बोलते हैं? हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, जिसके अंदर अपना फूड नहीं बनाते हैं, दूसरे पर डिपेंड रहते हैं। दूसरे पर किस पर? इनडायरेक्टली और डायरेक्टली किस पर डिपेंड रहते हैं? प्लांट्स पर डिपेंड रहते हैं। क्लियर? नेक्स्ट चलते हैं test use to detect starch. ऐसा टेस्ट जो स्टार्च को डिटेक्ट करता है कि इसके अंदर स्टार्च है या नहीं है, उसके लिए हम आयोडीन सॉल्यूशन का हेल्प लेते हैं। तो आयोडीन सॉल्यूशन लेने के लिए ही हम एक टेस्ट करते हैं जिसका नेम है आयोडीन टेस्ट। नेक्स्ट चलते हैं चेक योर नॉलेज टू, जिसमें मैच द फॉलोइंग है। आपको कॉलम ए को कॉलम बी से मैच करना है। क्लियर? इसके अंदर आपके जो भी नेम्स लिखे हैं इसको इससे मैच करना है। एक तरफ green plants, fungi, photosynthesis, Cuscuta, lichens सब लिखे हैं, दूसरी तरफ symbiosis, parasite, autotroph, saprophyte, sunlight लिखे हुए हैं। क्लियर? तो ग्रीन प्लांट, ग्रीन प्लांट आपके क्या होते हैं? ऑटोट्रॉफ्स होते हैं, अपना फूड खुद बनाते हैं, इसलिए थर्ड मार्क करा है। फिर है फंजाई, फंगी, कुछ भी आप प्रोनाउंस करो इसको जो सही रहे आपके लिए, अलग अलग एक्सेंट में अलग अलग प्रोनाउंसिएशन है ऐसे ही।
तो फंजाई का आपका होगा फोर्थ, सेप्रोफाइटिक। सेप्रोफाइट होते हैं डेड एंड डिकेइंग से अपना फ़ूड ऑब्टेन करते हैं। फिर है फोटोसिंथेसिस, सनलाइट ज़रूरी है फोटोसिंथेसिस। वैसे तो फॉर नेसेसरी कंडीशंस है water, chlorophyll, CO2 that means carbon dioxide and sunlight ही ज़रूरी होता है। इसमें ऑप्शन में आपके सनलाइट ही लिखा है, तो इसलिए हमने इसको सनलाइट से इसको मैच करना है। फिर एक कस्कुटा, कस्कुटा कैसा प्लांट है? पैरासाइटिक प्लांट से। इसको हिंदी में अमरबेल भी कहते हैं। ये आपके खेजड़ी का प्लांट होता है अकेशिया पर, उस पर ये रैप रहता है पूरा, उससे अपना न्यूट्रिशन लेता है। फिर है लाइकेन, लाइकेन पीछे बचा सिम्बायोसिस, ये सिम्बायोसिस एसोसिएशन एक सिम्बायोटिक जिसके अंदर फंजाई एंड एल्गा दोनों आपस में करते हैं। एल्गा खाना बनाता है, फंजाई उसको शेल्टर देता है रहने के लिए। क्लियर। फिर चलते हैं हम एक्सरसाइज क्वेश्चंस के इस चैप्टर के, जो आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, फर्स्ट फॉर्मेट उसकी बात करें तो स्टेट द करेक्ट ऑप्शंस में उसमें आपको बताना है। फर्स्ट है question, iodine solution turns the starch. Iodine solution starch को टर्न करते हैं, किस सॉल्यूशन करते हैं? जैसे स्टार्च खाने में है, लीफ के अंदर है, हमने उसके ऊपर आयोडीन सॉल्यूशन गिराया तो स्टार्च आयोडीन सॉल्यूशन से रिएक्ट करके क्या कलर देता है? ब्लू ब्लैक देता है, व्हाइट देता है, ब्राउन देता है, कलरलेस हो जाता है, ये कलर ही नहीं देता। उसके लिए तो इसका सबसे करेक्ट आंसर है ए, ब्लू ब्लैक कलर देता है। सेकंड पे चलते हैं, storage form of carbohydrate. Storage form क्या है कार्बोहाइड्रेट की? मतलब जो कार्बोहाइड्रेट जो फूड बनाते हैं प्लांट्स, तो कार्बोहाइड्रेट की फॉर्मेट में बनता है, ठीक है। फिर वो स्टोरेज किस फॉर्म में रहता है? तो आपको पता होगा फोटोसिंथेसिस प्रोसेस में दो प्रोडक्ट बनते हैं, एक ग्लूकोज बनता है और एक ऑक्सीजन बनता है। तो ग्लूकोज आपका सिंपल कार्बोहाइड्रेट है, लेकिन फर्दर वो ग्लूकोज स्टार्च में कन्वर्ट हो जाता है और स्टार्च की फॉर्म में ही स्टोर रहता है। तो आपका ऑप्शन बी करेक्ट है, starch. Carbon dioxide, third question, carbon dioxide enters into a leaf through. Carbon dioxide leaves के अंदर एंटर करती है, किसके थ्रू एंटर करती है? क्या होती है लीव्स के अंदर चीजें जिसमें वो कार्बन डाइऑक्साइड वहाँ से एंटर करती है? ऑप्शन से आपका A root, B stomata, C stem और डी हॉस्टोरिया। तो स्टोमेटा जो स्मॉल पोर्स होते हैं लोअर लीव्स में, अपर में भी होते हैं, लोअर में ज्यादा होते हैं इन कंपेरिजन टू अपर, तो वहाँ से ये स्टोमेटा, वो जो पोर्स होते हैं उनको स्टोमेटा कहते हैं, वहाँ से ये एंटर करती है, एब्जॉर्ब की जाती है कार्बन डाइऑक्साइड। क्लियर। फिर आपका फोर्थ क्वेश्चन है, which of the following is a parasite. कौन सा पैरासाइट है चारों में से? Mushrooms, fungi, Cuscuta and rhizobium. तो हमारा सी ऑप्शन करेक्ट है, पैरासाइटिक प्लांट कस्टुका होता है, कस्कुटा उसके लिए। फिफ्थ है, in lichen the function of fungi is to. Lichens के अंदर फंजाई का फंक्शन क्या है? सिंथेसाइज करना फूड को, न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब करना, प्रोवाइड शेल्टर, शेल्टर देना रहने की जगह, या डी है बोथ बी एंड सी। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है डी, एब्जॉर्ब भी करता है न्यूट्रिएंट्स को, ठीक है, और शेल्टर भी प्रोवाइड करता है। क्लियर। तो आज के लिए इतना ही अपनी क्लास के लिए। हमने दो चेक योर नॉलेज और एक्सरसाइज क्वेश्चंस का ए पार्ट डिस्कस किया है आपके रिविजन्स के अंदर। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम इसका fill in the blanks, true false, match the following वगैरह भी डिस्कस करेंगे कंप्लीटली। क्लियर। सो रिवाइज करिए, अच्छे से पढ़िए फटाफट, जो आपके लिए हेल्पफुल रहे अच्छे से करिए। Thank you, hope you like that.